दोस्तों नमस्कार, Bhartiya Rail Yatri चैनल पर आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज जिस रेलवे लाइन के बारे में हम लोग बात करने के लिए जा रहे हैं वो Daniyawan neora रेलवे सेक्शन है और ये रेलवे सेक्शन बिहार का एक बहुत ही इम्पोर्टेंट और बहुत ही महत्वपूर्ण बोल सकते हैं सेक्शन है, क्योंकि जो आप ये मेन लाइन देख रहे हैं, ये जो मेन लाइन है इस पे ऑलरेडी अभी बहुत ज़्यादा दबाव है और जो इसके पीछे जो ग्रैंड कॉर्ड लाइन है हावड़ा धनबाद गया पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन वाला, इस पर भी बहुत ज़्यादा दबाव है। तो ऐसे में कुछ ट्रेनें हैं जैसे कि मगध एक्सप्रेस जो कि इस्लामपुर से होते हुए दनियावां होते हुए फतुहा होते हुए पटना आती है, श्रमजीवी एक्सप्रेस भी है कुछ, और कुछ ट्रेनें हैं। प्लस दूसरी बात यह है कि जो लोग पटना जंक्शन गए होंगे वो जानते हैं कि जो ये गया पटना वाला सेक्शन है वो डायरेक्ट इस तरफ से आता है। मतलब यदि कोई ट्रेन गया की तरफ से पटना आ रही है तो वो फिर दानापुर नहीं जा सकती है, वो फिर पटना सिटी को आएगी, उसके बाद मतलब कि वो पूरब की दिशा में ही जा सकती है, पश्चिम की दिशा में गया से पटना आने वाली ट्रेन नहीं जा सकती है, क्योंकि प्लेटफॉर्म ही उस तरीके से बना हुआ है, कर्व्ड प्लेटफॉर्म है और जो ट्रैक लिंकिंग है शायद वो भी नहीं है। तो इस केस में क्या होता है कि यदि कोई गया की ट्रेन है या फिर जहानाबाद साइड की कोई ट्रेन है तो अगर वहाँ के लोगों को आरा जाना है, बक्सर जाना है, तो उन लोगों को चेंज करना पड़ता है, क्योंकि वो लोग पहले पटना आते हैं, फिर पटना से फिर चेंज करके फिर वो दानापुर साइड को जाते हैं। तो इसके लिए जो ये वाला सेक्शन है जो कि आप देख रहे हैं, ये जत दुनरी हॉल्ट वाला जो सेक्शन है उस वो काफ़ी इम्पोर्टेंट हो सकता है साबित यहाँ पर से। और यहाँ पर से जो ये वाला रूट जा रहा है तो इसके बन जाने से क्या होगा कि तो दोस्तों ये वाला जो सेक्शन आपको दिख रहा है बाजिदपुर हॉल्ट गनपुरा से होते हुए ट्रेनें क्या हो सकती हैं कि जहानाबाद से डायरेक्ट नेउरा को आ सकती हैं। और इस कंडीशन में क्या होगा कि जो भी ट्रेनें गया से आरा बक्सर की ओर जाना चाहती हैं तो वो पटना को बाईपास करके जा सकती हैं। एक तो इम्पोर्टेंस ये है इस रूट का। दूसरा इम्पोर्टेंस ये है कि एक अल्टरनेट रूट तैयार हो रहा है। आप इस तरीके से देख सकते हैं कि क्यूल से अभी पटना जाने के लिए जैसे कि एक रूट क्यूल में आकर जमालपुर वाली वाली रूट जुड़ गई, एक जमुई वाली, तो इन दोनों रूट से अभी पटना जाने के लिए सिंपल सा यही रूट है, मेन लाइन वाला बढ़ैया हाथीदा और फिर बार बख्तियारपुर पटना वाला। लेकिन अभी इसके समतल में एक रूट बन जाएगा जो कि क्यूल, शेखपुरा, बिहार शरीफ, हिसुआ, दनियावा, पुनपुन होते हुए पटना को आ जाएगा। और अगर उसको आगे जाना है तो पटना बाईपास करके वो आरा की ओर भी जा सकता है। तो काफ़ी फ़ायदेमंद है ये रूट। दूसरे तरीके से देखा जाए तो बिहार शरीफ से जो ट्रेनें हैं वो डायरेक्ट पटना जा सकती है। बिहार शरीफ की ट्रेनें मतलब कि जहानाबाद वाले रूट से भी जुड़ सकती है। तो बिहार के ओवरऑल कनेक्टिविटी में ये काफ़ी ज़्यादा एक फ़ायदेमंद जो रूट है वो बनने के लिए जा रहा है। अब हम लोग इस तरफ का भी देख लेते हैं कि कौन-कौन सा जो स्टेशन है वो बना है, अगर इस पे शो होता है तो। जैसे कि जब हम जतदुमड़ी हॉल्ट से पूरब की ओर बढ़ें तो हम देखते हैं पहला है मरंची हॉल्ट, उसके बाद बिरजू बीघा, फिर फजलचक, गवासपुर, सरथुआ और फाइनली ये दनियावा जंक्शन में आकर के जो है ज्वाइन हो जाता है। तो दोस्तों ये है रेलवे स्टेशंस जो मैंने आपको बताए और जो रेलवे रूट है वो भी मैं आपको बताया। इस पे काफ़ी लोकल ट्रेन्स भी ये बन जाने पे चलेंगी और काफ़ी अधिक जो बर्डन है मेन लाइन पे वो घट सकता है। बिहार की रीजनल कनेक्टिविटी में, साउथ बिहार की रीजनल कनेक्टिविटी में ये काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। ये सब कुछ बातें हैं जो कि काफ़ी अच्छे तरीके से देखी जा सकती है। प्लस एक और जो मैंने रिसर्च करके देखा है, अभी यदि कोई ट्रेन गया से नॉर्थ बिहार की ओर जाना चाहती हो, जैसे मैं आपको दिखाता हूँ कि जैसे मान के चलो एक सीधे में देखें, यदि गया से कोई ट्रेन सीतामढ़ी को जाना चाहती हो तो वो थोड़ा इम्पॉसिबल जैसा है, क्योंकि गया से अगर आप ये भी देखें कि अगर गया से ट्रेनें आप ये देखें कि जैसे गया से कोई ट्रेन आ भी रही है, पुनपुन आई और पुनपुन से फिर ये ट्रेन अगर इस रूट से आ भी जाती है तो ये नेउरा आ जाएगी, फिर नेउरा आ जाएगी तो फिर ये हाजीपुर नहीं आ सकती जब तक गंगा पार नहीं करेगी, तो ये आरा की ओर बढ़ जाएगी, तो कोई ऑप्शन नहीं है। तो इसके पैरेलल में क्या हो सकता है कि मैं वैसे ही बता रहा हूँ कि ट्रेनें गया से तिलैया आएंगी, तिलैया से हिलसा होते हुए ये पटना सिटी में पटना आ जाएंगी और पटना से फिर ये फुलवारी शरीफ होते हुए, हाजीपुर होते हुए मुजफ्फरपुर को जा सकती है। फिर मुजफ्फरपुर में इंजन रिवर्स करके वो सीतामढ़ी को भी जा सकती है। तो नॉर्थ बिहार, साउथ बिहार की जो कनेक्टिविटी है ये काफ़ी जुड़ सकती है अगर इस रूट पर रेलवे विचार करती है मेरे इस वीडियो के बाद। तो दोस्तों आइए जो अपडेट है, latest update, वो देख लेते हैं क्या है। दोस्तों ये प्रभात खबर का latest update है जो कि आप देख रहे हैं, तो देख लेते हैं क्या क्या इसमें दिया हुआ है। पटना के डीएम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह ने कहा कि जिले में चल रहे विभिन्न प्रोजेक्ट के क्रियान्वयन में गति लाने के लिए गांव में रोस्टर निर्धारित कर शिविरों में मुआवजा वितरण होगा। हर एक कैंप में हर एक कैंप में प्रभारी पदाधिकारी होंगे। मंगलवार को प्रोजेक्ट मॉनिटरिंग ग्रुप की बैठक में जिले में विभिन्न परियोजनाओं का क्रियान्वयन की प्रगति की समीक्षा करते हुए पदाधिकारियों को संबोधित कर रहे थे। दोस्तों ये इसके बारे में दिया हुआ है, <clears throat> neora daniyawan rail line की बाधा दूर काम शुरू, इसको हम लोगों को पढ़ना है। दोस्तों इसमें लिखा है कि बैठक में डीएम ने पटना एसडीओ को स्थल पर जाकर समस्याओं को दूर कर तीन माह से बाधित काम को शुरू करने कराने के निर्देश दिए। बुधवार को डीएम खुद मौजा कुर्जी मोहम्मदपुर जाकर कार्यों की प्रगति को देखेंगे। प्रोजेक्ट में कुल 45 मौजा में कुल अर्जित रकबा चार सौ बिरानवे दशमलव तीन छः एकड़ है। कुल प्राप्त आवंटन 144.94 करोड़ रुपए में से 3069 रैयतों के बीच एक सौ बीस दशमलव चार छः करोड़ रुपया का भुगतान किया गया है। कुल पंचाट 2104 में से 1919 पंचाटों का पूर्ण भुगतान कर दिया गया है। प्रोजेक्ट में लगभग छियासी प्रतिशत रकबा का भुगतान किया गया है। डीएम ने शेष रैयतों के बीच मुआवजा भुगतान में तेजी लाने को कहा है। बाढ़ से बख्तियारपुर थर्ड रेल लाइन निर्माण परियोजना कार्य में तेजी लाने के लिए कस्तूरबा गांधी बालिका उच्च विद्यालय बड़की मोहम्मदपुर रेलवे कैंप के बगल में बारह, सत्रह व बीस व चौबीस अप्रैल को राजस्व शिविर लगेगा। दोस्तों इस रेलवे लाइन से तो यही अपडेट था, बाकी सब कोई दूसरा रेलवे लाइन का अपडेट है। तो आशा करता हूँ ये आप देख ही लिए होंगे कि ये प्रभात खबर से मैंने आपको दिखाया है। आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। यदि यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस रेल लाइन से जुड़े हुए जो लोग हैं या फिर जो लोग इस latest update को जानने की इच्छा रखते हैं, आप उनके साथ इस वीडियो को साझा भी कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत, जय बिहार, जय अंग प्रदेश।